भारत सरकार देश में हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए लगातार जोर दे रही है। इसके कई बड़े और मुख्य कारण हैं, जिसमें पहला है लगातार देश के अंदर बढ़ रही पेट्रोल और डीजल की कीमतें, दूसरा है प्रदूषण की समस्या, तीसरा है देश के अंदर पड़ने वाली कोल शॉर्टेज और लास्ट है निर्भरता। इन सभी को ख़त्म करने के लिए भारत की कुल पाँच कंपनियों ने हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए कुछ बड़े प्रस्ताव सामने रखे हैं, जिसमें से कुछ कंपनियों ने अपने अलग-अलग हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने वाले प्लांट्स को लगाने का काम भी शुरू कर दिया है। तो वो कौन-कौन सी कंपनियां हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। उससे पहले अगर बात करें हम ग्लोबली, तो अमेरिका ने 2017 से ही हर साल हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए 150 मिलियन यूएस डॉलर हर साल निवेश करने का फैसला लिया है, जो आज 2 बिलियन यूएस डॉलर को भी पार कर चुका है। वहीं अगर चीन के बारे में बात करें तो 2023 तक ये लगभग 217 billion US dollar in hydrogen production में निवेश कर देगा। और भारत भी इस रेस में पीछे ना हट जाए, इसलिए पांच भारतीय कंपनियों ने सपोर्ट किया है, जिसमें पहली कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज, जहां रिलायंस इंडस्ट्रीज प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ी तेल और गैस कंपनियों में शामिल है, जो टारगेट कर चुकी है कि 2035 तक ये कंपनी शून्य कार्बन इमिशन करेगी देश के अंदर। वहीं कंपनी renewable energy के लिए तीन वर्षों में लगभग 750 अरब रुपए खर्च करने वाली है। वहीं रिलायंस इंडस्ट्रीज ने जामनगर में लगभग 5000 एकड़ की जमीन पर एक ग्रीन एनर्जी कॉम्प्लेक्स बनाने का कार्यक्रम भी शुरू कर दिया है। इसी के साथ में वो अपने कुछ अलग-अलग ग्रीन प्रोजेक्ट के लिए लगभग 600 अरब रुपए का निवेश कर रहे हैं। बात करें अगली कंपनी के बारे में तो ये है gas authority of India limited. यह कंपनी भी भारत को कार्बन मुक्त भारत बनाने के ऊपर बड़े तौरों से काम शुरू कर चुकी है, जहां पर इन्होंने मध्य प्रदेश के विजयपुर में दो से तीन जगहों पर अपने प्लांट लगाने का काम शुरू कर दिया है, जिनको महज 12 से 14 महीनों में कंप्लीट कर लिया जाएगा। इनकी क्षमता 10 मेगावाट तक होने वाली है, जो कंप्लीटली renewable energy से प्रोड्यूस की जाएगी। वहीं हम अगली कंपनी के बारे में बात करें तो ये है एनटीपीसी यानी national thermal power corporation limited. ये कंपनी भी देश के अंदर लगभग 5 मेगावाट की क्षमता वाले कुछ प्लांट्स को लगाने का काम कर रही है, जहां पर कंप्लीटली renewable energy से एनर्जी प्रोड्यूस की जाएगी। वहीं एनटीपीसी अपने स्टाफ के लिए लगभग 5 हाइड्रोजन बसेस भी ऑपरेट करने वाली है, जिनकी मैन्युफैक्चरिंग टाटा के द्वारा की जाएगी। वहीं एनटीपीसी के द्वारा इनका हाइड्रोजन प्लांट स्टेशन लद्दाख में बना करके तैयार किया जा रहा है, जहां पर एनटीपीसी अलग-अलग सेक्टर्स को टारगेट कर रही है, जिसमें mobility, energy, chemical, fertiliser, steel etcetera. And overall NTPC के टारगेट के बारे में बात करें तो 2032 तक कंपनी 60 गीगावाट की renewable energy का प्रोडक्शन करेगी। ये वर्तमान समय की क्षमता से लगभग दो गुना ज्यादा होने वाला है। और नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करें तो ये है आईओसीएल यानी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड। यह कंपनी भी देश की बड़ी ऑयल कंपनी है, जिसने मथुरा में अपनी रिफाइनरी लगाने का काम शुरू कर दिया है।
जहां पर इनकी क्षमता एक सौ साठ हजार बैरल प्रतिदिन प्रोड्यूस करने की होने वाली है। ये अब तक की सबसे बड़ी क्षमता होगी एक भारतीय कंपनी के द्वारा। इसी के साथ में कंपनी ने साठ मेगावाट के कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी शुरू किया है, जो दुनिया का पहला पूर्ण सोलर सेल बेस एयरपोर्ट है। और वहीं इसी एयरपोर्ट पर अब बहुत जल्द हाइड्रोजन बेस्ड बसेस भी ऑपरेट की जाएंगी, यानी कि व्हीकल से लेकर के airport everything is green energy base. And overall Indian Oil target करती है कि वो देश की टेन परसेंट green energy में अपना योगदान देने वाली है। और लास्ट कंपनी के बारे में बात करें तो वो कंपनी है एल एंड टी, जिसको हम लार्सन एंड टुब्रो के नाम से भी जानते हैं। वैसे ये देश की बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसने टारगेट किया है कि वो दो हज़ार चालीस तक अपने सभी वर्क्स को नब्बे परसेंट renewable energy पर बेस कर देंगे, जिसमें शामिल हैं सोलर एनर्जी, हाइड्रोजन, बायोडीजल और भी बहुत सारे अल्टरनेटिव ऑप्शंस। और अगर हम कुछ डिटेल्स के बारे में बात करें तो हाइड्रोजन का जो प्राइस है, काफ़ी लोगों के मन में सवाल है, तो रिपोर्ट्स के मुताबिक माने तो दो से तीन यूएस डॉलर पर केजी इसका प्राइस हो सकता है, क्योंकि इसको रखने के लिए minus two fifty two degree Celsius तक इसको ठंडा करके स्टोर किया जाता है। लेकिन इसका भी एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है जिसको हम अमोनिया के साथ कलेक्ट करके भी रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर किस तरीके को अपनाया जाएगा ये कंपनी ही डिसाइड करने वाली है। और वर्तमान समय के बारे में बात करें तो भारत एनर्जी इंपोर्ट लगभग एक सौ साठ बिलियन यूएस डॉलर करता है, जो हमारे देश को कोयला और तेल पर निर्भर बनाती है। और ये आयात की कुल दो से तीन गुना कीमत हमसे वसूली जाती है। सो सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि इन चीज़ों को धीरे-धीरे खत्म किया जा सके और देश को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। सो ओवरऑल भारत सरकार का टारगेट है कि दो हज़ार तीस तक भारत में पचास गीगावाट की renewable energy का प्रोडक्शन किया जाए, जो देश की आवश्यकताओं का पचास परसेंट आपूर्ति करने वाली है। सो आई हुई इस रिपोर्ट के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।